Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम एक नए तरीके से वड़ा बनाएंगे जिसे bonda भी कहते हैं। ये एक south indian recipe है। ये वड़ा खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और इसका स्वाद मेदू वड़ा से मिलता जुलता है, लेकिन मेदू वड़ा उड़द की दाल में से बनते हैं और आज हम इसे इडली डोसा के बैटर यूज़ करके बनाने वाले हैं। तो चलिए इसकी सामग्री देख लेते हैं। south indian style vada बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इडली डोसा का बैटर लिया है। ये डेढ़ कप जितना बैटर है। दो बड़े चम्मच जितने मैंने बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं। पाँच से छः कड़ी पत्ते को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। जीरा लिया है वन फोर्थ टीस्पून। दो से तीन हरी मिर्च को मैंने बारीक काट लिया है। काली मिर्च का पाउडर लिया है वन एट टीस्पून। बारीक कटे हुए हरे धनिया एक बड़ा चम्मच और नमक लिया है मैंने स्वाद के अनुसार, क्योंकि इडली डोसा का बैटर फर्मेंट करते वक्त भी मैंने नमक ऐड किया था। सबसे पहले मैंने इडली डोसा का बैटर इस बाउल में ले लिया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर है। ये देखिए, हमें इस तरह का गाढ़ा बैटर ही लेना है क्योंकि हमें हाथों में पकड़कर तेल में वड़ा बनाने हैं। तो अगर बैटर पतला होगा तो नहीं चलेगा। तो अब हम इसमें बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटे हुए हरे धनिया, जीरा, काली मिर्च पाउडर, बारीक कटे हुए कड़े पत्ते और नमक भी डाल देंगे। इडली डोसा का बैटर का वीडियो मैंने पहले ही चैनल पे अपलोड किया हुआ है, उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अब हम सब कुछ हाथों से ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसमें गरम तेल या बेकिंग सोडा कुछ भी ऐड नहीं करना है, ऐसे ही ये पकौड़े बहुत क्रिस्पी बनते हैं। तो अब हम इस तरह से हाथों में बैटर लेकर ऑयल में वड़े बनाएंगे। मैंने तेल पहले से ही गर्म करने रख दिया था। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें छोटी-छोटी साइज़ के वड़ा रखेंगे। और एक बात का हमें खास ध्यान रखना है कि जो इडली डोसा का बैटर है वो, वो हमें गाढ़ा लेना है और खट्टा लेना है, तभी ये वड़ा टेस्टी बनेंगे। तो सारे वड़ा मैं इस तरह ऑयल में रख दूँगी। वड़ा को ऑयल में डालने के बाद बीच-बीच में हमें इस तरह कलछे से चलाते जाना है और मीडियम फ्लेम पे हम इसे फ्राई होने देंगे। आप देख सकते हैं मीडियम फ्लेम पे मैंने वड़ा को लाइट ब्राउन कर लिए हैं। तो अब हम इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो एब्जॉर्ब हो जाए। दूसरे वड़ा भी सेम इसी तरह से मैं फ्राई कर लूँगी।
दूसरे वड़ा भी मैंने सेम इसी तरह से फ्राई कर लिए हैं, तो अब हम इसे भी निकाल लेंगे। ये वड़ा बहुत ही कम तेल सोखते हैं, आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई करें। फ्रेंड्स, हमारे south Indian style bonda ready हो चुके हैं। मैं आपको एक वड़ा तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत सॉफ्ट बनते हैं। आप इसे नारियल की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर ऐसे ही खा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगेंगे। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करें ताकि आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा ये वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.